हेलो दोस्तों, आप सभी का SY Inspired में स्वागत है। आज की जो कहानी है उसका शीर्षक है खुद को पहचानो। एक जंगल में एक कौवा रहता था। वो बहुत ही खुश और मस्ती में रहता था। पर एक बार उसे जंगल में एक बहुत ही सुंदर पक्षी दिखाई दिया। वह तुरंत उस पक्षी के पास गया और वह पक्षी का रंग जो था वो सफ़ेद था। तो कौवे ने उस पक्षी से पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है? पक्षी ने हंसकर कह, कहा कि हमारा नाम हंस है। कौवा बहुत खुश हुआ और खुश होकर कहा, यार तुम तो बहुत सुंदर हो और तुम्हारा रंग भी सफ़ेद है, तुम तुम्हें तो ज़िंदगी जीने में बड़ा मज़ा आता होगा। हंस ने कहा, नहीं, मुझसे भी ज़्यादा कोई और बहुत ही सुंदर है। अब कौवा हैरान हो गया और कहा, वो कौन है जो तुमसे भी सुंदर है? अब कौवा ने वहाँ से तुरंत उड़कर तोते के पास पहुँचा। अब कौवा उसे देखकर और भी ज़्यादा हैरान हो गया, क्योंकि तोते का गला लाल रंग का था और तोता हरा रंग का था। कौवे ने उससे कहा, यार तुम तो बड़े खुश रहते होंगे, तुम इतने शानदार जो दिखते हो। तोता मायूस हुआ और कहा, नहीं, मुझसे भी और शानदार और सुंदर तो मोर है। वह कौवा वहाँ से उड़कर मोर को ढूँढने लगा। उसने कई दिनों तक मोर को ढूंढा, लेकिन मोर उसे नहीं मिला। लेकिन कुछ दिन बाद उसे पता चला कि मोर शहर में चिड़ियाघर में है। वह कौवा चिड़ियाघर पहुँचा और उसने मोर को देखा कि वह एक बड़े पिंजरे में बंद है और बहुत से लोग उसके साथ फोटो खिंचवा रहे हैं। यह देखकर कौवे को थोड़ी सी जलन हुई। कौवे ने मोर के पास गया और कहा, यार तुम्हारी ज़िंदगी में तो मज़े ही मज़े हैं। मोर उदास हुआ और कहा, किस बात के मज़े? मैं भले ही दिखने में शानदार और सुंदर हूँ, लेकिन मेरी पूरी ज़िंदगी इस बंद पिंजरे में ही गुजरने वाली है। मोर ने कौवे से कहा, यार तुम तो बहुत किस्मत वाले हो, खुले आसमान में जहाँ चाहो वहाँ जा सकते हो और अपनी ज़िंदगी अपनी मर्जी से जी सकते हो। दोस्तों, एक बात हमेशा याद रखना कि ज़िंदगी में कभी भी अपनी तुलना किसी से मत करना, वरना एक दिन ऐसा ज़रूर आएगा कि तुम तुलना करके उसके जैसे तो नहीं बन पाओगे, लेकिन तुम्हारे पास जो भी वक्त है वो भी बर्बाद हो जाएगा और तुम ज़िंदगी में कुछ भी नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you so much.